अम्रित्वाणी अज्यान अब्रेत्वतों को बिलाने वाली है बगुजन्मों के अज्यांत मेरे शड़ भर में मिटाने वाली है यह पीश्ट्रिपा की थारा अब भाक्तों पर गिराने वाली है मानब को उसके सत्पत का यह बूर कराने वाली है मुरुदानमस्टसंशेग्या अथर्वाजिगयंचयत मस्तिगाद उर्द्वा प्रहिर्यत प्वमानुदे शिर्षक वस्वानिदे वस्वाजितर दुरितानि पराष्वा यद्वाद्रम तन्नाराकुवा स्वादगुर के प्यारे भक्त शिष्यों मातुषक्ति देवियों बच्चों कैसी शुखघरी है कैसी शुखवेला है आज हम सभी एक ऐसी पावन पारम पावन भूमी पर उपस्थित हैं जहां से स्वापून विश्व को आज्यात्मिक संदेश दिया जाता है। कि यह जो सुन सिकर आश्रम है इसकी महिमा कितनी भी करी जाए थोड़ी होगी। कि इस आश्रम को सद्गूर्देव काते थे कि सुन सिकर आश्रम मेरी इनवर्सीटी है। तो इस सुभा उसर पर हम सभी रज्यमन के लिए एक अप्त्र धूगे हैं। रज्यमन के फूल हो परले हम उम श्दका उचारन करेंगे। सभी एक स्वर से ओम स्वर का उचारन करेंगे कम से कम तीन वाग। ओम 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 कर दो कर दो औ हम कर दो हुम हलCome हुम π май हुम आख कर दो ौौौ। आख कर दो ौौ। आख कि आदो एम जवावन ओम शब्द का उच्चारन की ओम क्या है ओम जो है प्रभू का प्यारा नाम है दो तरह के शब्दों से नहीं एक वाच्य है और एक अवाच्य है वाच्य हो है नाम है जिसका हम उच्चारन करते हैं जिसका स्वंद हमारी वानी से है जन्त ओस्त यहुआ तालू के संजोग से हम ओम शब्द का उच्चान करते हैं ओम जो है प्रभू का प्रणात्मा का वाच्य नाम है यह और नाम् है जिसका स्वंद हमारी वानी से नहीं है हमारी जिवा से नहीं है हमारे तालू से नहीं है हमारे उष्ट से नहीं है उसी कहते हैं अवाच्यवाणी जो जपा नहीं जाता है जो अजपा होता है ओ जो शब्द है बना है अवधातु से अवते तीलो पस्च सुष्य से मन प्रत्य होने पर ओम बनता है ओम मतलब रक्षा करना है प्रभू तुमे रक्षक हो अवती रक्षादिकम करो शी इस ओम प्रणवा जो प्रभू मेरी हर स्रह से हर काल में रक्षा करता है उस प्रम्प्रभू प्रमात्मा का वाचा के नाम ओम है रिषी कहते हैं तष्य वाचा का प्रमावा तो हम सबने ओम की ध्वनी की तुम् अम जो है दो तरह का है एक ओम हुआ है जिसका हमने उचारन किया जिसको जपा और एक ओम हुआ है जिसका सादक ब्रह विद्या भिहंगम योग की दूसरी कोटी में अनभाव करता है हमारी सीर हमारा शिर ग्रीवा चाति एक सीर में हो हमारी चेतना गुर्व प्रदेश में हो जिस भूमी का उपदेश्ट है, वहां पर अपनी चेतना को इस्तिर करेंगे। किसी भी कोटी की साधना शुरू करने के पहले, नियम यहा है, कि पहले हम अपनी आराज देव का ध्यान करें, सद्गुल देव का ध्यान करें, और ध्यान करने के बाद साधना शुरू करें, जिस कोटी का जो साधक है, पहले सद्गुल का समान करें उस भूमी पर, और इसके बाद साधना शुरू करें. आज हम यजे के सुब आशर पर यहां सभी उपरतित हुए हैं, यजे की बहुत बड़ी महिमा है, यजे हम करते हैं निरोग राने के लिए, स्वस्त राने के लिए, प्रस्टन है कि निरोग हम कैसे यजे के माध्यम से होंगी, यजे में क्या ऐसी विशेष्टा है, जिसका स्वंबंध हमारे उस्पास से है, वो स्वंबंध है, यजे हम जब हम करते हैं, तो यजे का धुमान करता है, वो धुमा जो है, जाता है नाचका के माध्यम से हमारे थेपरे में, हमारे हदय में, हमारे हदय में, हमारा हदय, थेपरा, एकृत, अमा से सबसुद हो जाता है, उसमें, यजे की जो धुमा है, प्रवेश करता है, उस धुमें से क्या लाव है, लाव यही है, जो धुमा है, जो धुमा है, जो जाता है हमारे हदय के अंदर, फेपरे के अंदर, हमारा हदय बलिष्ट होता है, स्वांस, प्रस्वांस, त्रिक्रिया, चेज हो जाती है, फेखलों में बल प्रदाम हो जाता है, क्यों? यज की जो धुमा है, बंदू, वह धुमा पिर्षोल का नहीं है, इंजन का नहीं है, वह धुमा जो है लकडी का भी नहीं है, वह धुमा कूले का भी नहीं है, वहतू दुआ आरे वी दिख और शदियों का है और वह दुआ जब जाता है शरीर के अंदर तो शरीर के बहुत सारी रूग ठीक हो जाते हैं, शरीर से हम स्वस्त हो जाते हैं यज के द्वारा यह जो पजावराना है वह भी सुद्ध होता है वातारवन सुद्ध होता है यज्य होन जहां पर होता है रूग के किटानों आपर नहीं राते हैं यज्य होन के द्वाला हमारी जो भौतिक कामनाएं हैं शानसारी कामनाएं हैं वह भी सुद्ध यज्य होन करना कोई जिस काम कर्म नहीं है यज्य होन हम करते हैं वहां पर सकाम कर्म है यज्य करने के पीछे हमारी जार के कुछ कामनाएं हैं उन शुक कामनाओं की पूर्ची के लिह हम यज्य होन करते हैं इस नसार के अंदर जितने भी शुब कर्म हैं, उन सभी शुब कर्मों में यज्यामन करना सभ शुष्ट कर्म है। रिश्यों ने कहा, स्वर्ग कामो यजेता, जिसको स्वर्ग की कामना हो, अत्वा जो स्वर्ग की कामना रखता हो, वह प्रती दिन यज्यामन करें। स्वर्ग से क्या मतलब है। सांसारिक शुख, भौतिक शुख, क्युख लबजी। यज्यामन के द्वारा हम प्रभू से प्रमात्मा से प्रात्ना भी करते हैं। यज्यामन के समय जो बैदिक मंत्रों के द्वारा हम प्रम प्रभू से, स्वद्गुरू से प्रात्ना करते हैं। कि हे प्रभू हमारे अंदर जो दुर्गुन है उसको दूर कर दो। और हमारे अंदर स्वद्गुन का प्रवेश हो। हमारी भावना शुद्ध हो। प्राने मात्र के लिए द्रया के भावना हो। परोवकार के भावना हो। उंच नीच का भाव मिठ जाए। छोटे बड़े का भाव मिठ जाए। मानों जाती ही एक है। या जहान के द्वारा हमारे जोगी पुरात्म रिषी महर्षी हैं। उने में से कुछ रिषी महर्षी ऐसे हैं। जो आज भी ब्रह्मन कर रहे हैं। अंतरक्ष में अव्यक्त रूप से हैं। जब हम यज्वन करते हैं। तो यह अमारे जिशी हमें अव्यक्त रूप से दर्शन देते हैं। आशिरवाद देते हैं। बर्दान देते हैं। हमारे कर्द्यान के लिए अव्यक्त रूप से हम सब को देखते रहते हैं। कई तरह की सिदियां हैं। एक जन सिद्धी है, एक असथधी सिद्धी है, एक तप सिद्धी है, एक समाधी सिद्धी है। तो मंत्र सिद्धी भी होती है। मंत्रों का भी एक अलग प्रहाव होता है। वेदिक मंत्रों के द्वारा हम अपने पुरातन रुषियों का आवाहन करते हैं। आज हम यर्जवन के समय में जब आउसियां देंगे, तो हम मंत्रों के माधन से रुषियों का आवाहन भी करेंगे। प्रतिक मंत्र के तीन तरह के अल्स होते हैं। अद्धायरिक आद्धात्मित और एक भौतिक रुषियों के हम मंत्रों का आवाहन करते हैं। जिसका आधार हमारी मन बानी इंद्रियां होती है। एक मंत्र अभावतिक है, अद्धायरिक है, एक मंत्र आध्यात्मित है। सभी मंत्रों के रिशी भी अलग हैं। किसी मंद के रिशी भ्रगु हैं। किसी मंद के रिशी विश्वामित्र हैं। किसी के उल्मोचन हैं। बहुत सी रिशीकाएं भी हुई हैं। मंत्रों के जो दश्टा थी। तो मंत्रों में भी एक शिर्धी है। मंत्रों में भी एक बल है, एक ताकत है। वैदिक मंत्रों के द्वाला हम अजिश्यों का क्या करते हैं। आवाहन करते हैं। आवाहन करने की भूमी भी दो तरह की होती है। पहली विधी है वहां पर जहां पर हमारी इंद्रियां हैं। जहां पर हमारा मन है। और एक विधी वह है। जिसका आदार मन पुद्धी इंद्रियां नहीं है। जिसको भी हंगम योग के पढ़ेता। सद्गु सदाफ़ दिव जी महलाज ने कहा। कि यह मेरा अध्यात में यज्य है। जो अध्यात्रियक्या ए उसका स्वमंद जड़ जगत से नहीं है। भौतिक जगत से नहीं है। इसका स्वमंद है। चेतन भूमी से है। चेतन आधार से है। चीतन मंदर से है यह। यज की जो संस्कृती है बहुत पुरानी है, हर काल में यज्यावन होते आये हैं। यज किया था अस्रों ने भी, यज हुन किया था देवों ने भी, दोनों के यज्यों में अंतर है, रिशियों द्वारा जो यज होता है, उसके अंदर सब के तर्यान की भावना होती है। असुन जो यज करते हैं, उनकी भावना अशुब होती है। उनकी अंदर इश्या है, द्विंश है, वैमनश्व है, उनकी भावना बड़ी कुस्चित है। दूसरों का अशुब करने के लिए यज होन करते हैं। और हमारे जो रिशी हैं, जो देव हैं, वो सब के सुभ कामना की मंगर कामना की कामना करते हैं। कि सभी प्राने मात सुखी रहें, स्वस्त रहें, निरोग रहें। वेदों के अंदर रिश्यों ने कहा। सुतामया वरता वेदमाता प्रचुदयंतां पावमानी दिजानां आय। प्रानं प्रजां प्रजां प्रशुम् किर्चिं दविनं ब्रह्म वर्चसं मैं दत्वा ब्रगत ब्रह्म लोकं। इस मंत्र के अंदर रिशी कहते हैं कि हे प्रभू, हे प्रमात्मा, मेरी अंदर स्वास्त दो, मेरी आई दो, धन दो, लक्ष्मी का अभाष हो, हमारी यश्किरती भैले और ये ब्रह्म विद्या हमें ब्रह्म वर्चस दो, हम जहां श्याएं वहां पर पहुंच जाएं। वेदों के अंदर हम प्रभू से प्रास्ना करते हैं, विश्वान दीव शवितर दुरितानी पराशुव यद भज्रम तन्न आशुव हे विश्व के मालिक हमारे जो दोष हैं, हमारे जो दूर हैं, हमारे अंदर जो अविज्या है, अज्ञानता है, ग्रेश है, इल्ष्या है, कला है, विश्व की भावना है, इन्हें सब को भगा दो, हटा दो, और हमारा सुबकल्यान हो, हमारी भावना सुद्ध हो, मंगलकारी हो, तो इस तरह से यज्यवन की जो प्रक्रिया है, इसके भी कई तरह के भेत हैं, यज्यवन करने की जो प्रक्रिया है, उच में कल्यान की भी भावना है, जो भावना हमा में गिश्वन करते हैं, विद्वान करते हैं, और जो अशुर हैं, नीच सुभाव के हैं, यज्यवन करते हैं, उनके अंदर कल्यान की भावना नहीं है, बिनाज की भावना है। तो यज होन में एक बिशेष सक्ती नहींत है। बिहंगम योग के पढ़ने का सुलगु शदाफ लिवजी महराज ने भुमंदल प्रचार करने का जो संकर्प लिया। उसके पहले एक लाख मंत्रों से यज हमन किया। लक्षावती यज किया। इसके बाद भुमंदल प्रचार का आरंब किया। तो मंत्रों में एक बिशेष सक्ती है। एक बिशेष बल है। रिश्यू ने कहा। यज हमन करो। सुवा भी करो और स्वाम को भी करो। प्रातरकार के मंत्र अलग है। स्वाम के मंत्र अलग है। स्वाद्गु श्राफर्देवजी महराज ने अध्यात यज किया था। अध्यात यज वा यज्य है। जिसका स्वामन्द चेतन धरातर से है। चेतन भूमी से है। यज हमन के अंदर तीन तरह के लोग राते हैं। एक जोगे हैं जो हम से बड़े हैं आयू में। दूसरे वे हैं जो समान आयू के हैं। तीसरे वे हैं जो हमसे आयू में छोटे हैं। हमसे जो आयू में बड़े हैं। उनका हम कैसे सम्मान करें। उनका हम कैसे आदर करें। यह शिख्छा मेंती है यह हमन के द्वारा जो समान आयू के हैं उनके साथ हमारा समंध कैसा हो दोस्ती का हो मित्ता का हो और जो हम से छोटे हैं आयू में उनको हम क्या करें? प्रेम दें, स्ने दें, प्यार दें, यह शिख्छा कैसे मिलती है यह हमन के द्वारा हमारी अंदर शुब भावना का उजय कैसे होगा शुब विचार के हम स्वामी कैसे बनेंगे जब हम प्रती दीन यज हमन करेंगे देवों का आवाहन करेंगे, रिष्यों का आवाहन करेंगे, तन में मना शिव सांकर्प्व बस्तू रिष्य काथे हैं कि कि हमारा जो मन है वो कैसा हो अच्छी संकल्प वाला हो अच्छी विचार वाला हो यज जो सब्द है इसका आश्वता क्या है दीव पूजा, संगति करन और दान देव कौन है विश्यों ने कहा मात्त्रव भव, पृत्रव भव, आचार्य देव भव, मात्त्र मान, प्त्रय मान, आचार्य मान, पृत्रव रुरशु वगता वेवी देव हैं, जो हमें दिखाई नहीं दे रहे हैं, लेकि उनकी जो शक्सी है, अब्यक्त रूप शेकार कर रही है, उनकी भी प्रास्ना हम करते हैं, उनकी भी हम पुजा करते हैं, अब्यक्त हैं, उनका भी हम आमाहन करते हैं, प्रकृति मंडल के अंदर सूर्य भी देव है, चंद भी देव है, अग्नी भी देव है, जल भी देव है, देवों के भी कई शेनिया हैं, देवों के भी कई ध्रातल हैं, कुछ देव ऐसे हैं, जो प्राकृतिक देव की संजया में आते हैं, कुछ देव ऐसे हैं, जिनको हम आज़ात में मानते हैं, देव कौन होता है, जो हमें कुछ देता है, जिसके द्वारा हमें कुछ प्राप्त होता है, उसे हम देव कहते हैं, गायत्री मंद के अंदर क्या है, ओम भूर भुवा अश्वा तत्स अवितुर वरेडियम भर्गो देवस्य धीमही धीव युना प्रतुदयात, इस मंत्र के अंदर शब्द आया है देवस्य, देवस्य जो शब्द है वह देव का सूचक है, दिव्यतीती देव, जिसके अंदर दिव्य गुन है, वही देव है, देवस्य जो शब्द के वी कई अर्थ बतलाए गये हैं, दिव, क्रीदा, विजीगीशा, व्यवहार, दूती, सुती, मौद, मद, स्वपन और कान्ति, ये देवस्य जो शब्द के नव अर्थ होता है। दिवितिती देवक्त जिसकी द्वारा हमें कुछ प्राप्त होता है, जो हमें कुछ देता है उसी को हम देव कहते हैं देव मतलब परमात्मा भी होता है, परमात्मा तो देव का देव है उसकी भी प्रास्ना हम वैजिक यह जहवन के समय में करते हैं हम सबके लिए बंगलकारी हो, हम सभी निलोग रहें, स्वस्त रहें, हमरा परिवाल सुखी रहें, संपन रहें, हम सबके घर में लक्षमी का बास हो, हम सभी निलोग रहें, स्वस्त रहें, सबसे बड़ा सुख्या है संसार के अंदर, कि जब तक हम संसार में रहें, स्वस्त रहें, निलोग रहें, तो यह जहान के अंदर हम प्रभू से प्रमात्मा से सद्गूर से प्रास्ना करते हैं, कि हे प्रभू, हे सद्गुरू, हमें निलोग रखो, हमारे परिवार में शुक्षांती हो, हमारा कोई सत्रुन हो, यह जूदिशाएं हैं, चारो दिशाएं हमारी मित्र बन जाएं, सब का हम मंगल करें, मंगल की भावना के साथ, जब हम यज्यवन करते हैं, तो इसका विशेश लाव होता है, प्राचीन काल में तो गुलकुलों में प्रसी दीन विद्यासी यह जवन करते थे, सुबह भी करते थे और शाम को भी करते थे, कालातर में यह प्रथा प्राय लुप्त हो गई, यह जवन स्यम विमक होते गए, यही कारण है कि हमारी सक्ती जो है क्रम से छीन होती गई, वह जवन सक्ता है कि घर घर में यह जवन हो, और संगती करा हो, संगती करन का मतलब क्या है, संगठन हो, छोटे बड़े का भाव मिठ जाए, वर्ग द्वन असांति दूर कर भेद भाव मिठ आईए, उंच नीच का भेद न हो, हम संग्ठित होएं, जहां पर संग्ठन है वहीं पर बल है, तो यह जवन के द्मारा, हमें प्रेणा मिलती है, कि हम किस रचे बड़े का, समानायू का और छोटे का ध्यान रखें, और हम किस रचे, किस मंदल से, सद्गू प्रभू का आवाहन करें, शक्ति का उपाजन करें, यज्यकार सोता है, दान भी, दान भी कई तरह का होता है, रिष्यों ने कहा, दान करो, तेकर दान के भी कई भेज बताए, अच्छे शुबकारियों में दान करो, स्द्धा के द्वारा, स्द्धा नहीं है तो अस्द्धा से भी करो, अस्द्धा भी नहीं है, तो संकोष से करो, भैस से करो, स्द्धा प्रभूर के डर से भी करो, अगर वो भी नहीं है, तो फिल क्या करो, किसी भाव से तुम्हें दान करना है, स्द्धा देयम अस्द्धा देयम, बया देयम स्द्धा देयम, दान करने की प्रविश्य होनी चाहिए, अगर आप का दान सद्धा में लग रहा है, स्द्धा प्रभूर में लग रहा है, तो अस्द्धा भी उसे करो, तो संद्धा नहीं है तो अस्द्धा से भी करो और अस्द्धा भी नहीं है तो सद्गुत्रभु के भैसे भी संद्धों से भी करो तेकि दान करने का बिर्हान सास्रूमें आया है। यज्यावन की महिमा बड़ी बिशर है और इसकी ब्याक्षा बहुत रंबी चोड़ी हो सकती है। स्वाय श्रीमा का ध्यान अखते हुए अब हम यहां बिराम लेना चाहेंगे। हमारे संसान के जो उच्च कोट के विद्यास्थी हैं। यह ज्यावन करता है। यह अब हम जज का आरम करेंगे। करेंगे।